कैमरा महाशय इस ओर कर दो कैमरे को।
ये वीडियो देखा आपने? AMMITSHAH कह रहे हैं, ए कैमरामैन इधर देखो। कल से सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल हो रहा है, लेकिन किसी को अंदाजा नहीं था कि दरअसल हो क्या रहा था। AMMITSHAH की राजस्थान में रैली थी, कुर्सियां खाली थी, कैमरामैन उसकी तस्वीरें बना रहा था। ये बात AMMITSHAH को पता चल गई और उन्होंने कहा कि ए कैमरामैन इधर देखो। नमस्कार, मैं SHambhu kumar singh और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। आप कब तक सच को छुपाएंगे? सच सामने आ ही जाता है। AMMITSHAH का ये वीडियो सुनिए।
कैमरा महाशय इस ओर कर दो कैमरे को।
ए कैमरामैन इधर देखो, इधर। कल से सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल हो रहा था, लोगों को पता नहीं चल रहा था कि हुआ क्या। दरअसल राजस्थान के जोधपुर में AMMITSHAH की रैली थी, कुर्सियां खाली थी और पत्रकार जो है उसको कैमरा लगा दिखा रहे थे। यही बात नागवार गुजरी गृह मंत्री को उन्होंने कहा कि ए कैमरामैन इधर देखो। लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता है। अब ये वीडियो देखिए,
तो इस प्रदेश कर्नाटका के साथ CONGRESS पार्टी ने भेदभाव क्यों किया?
ये वीडियो है बेंगलुरु का, जहां स्मृति ईरानी की रैली थी, वहां तो हजारों कुर्सियां खाली थी। AMMITSHAH की रैली में तो फिर भी कुर्सियां खाली नहीं, नहीं थी। खैर, AMMITSHAH ने उस भाषण में कहा भी कि पच्चीस हजार लोग खचाखच भरे हैं। आखिर क्यों कहना पड़ा AMMITSHAH को कि लोग खचाखच भरे हैं? क्योंकि कुर्सियां खाली थी। लेकिन स्मृति ईरानी के इस वीडियो में साफ-साफ कुर्सियां खाली दिख रही है। तो ये वो वीडियो है जो सोशल मीडिया पर वायरल था। लोग कल से सवाल पूछ रहे थे कि आखिर AMMITSHAH कैमरामैन पर इतना गुस्सा क्यों है। आज सोशल मीडिया पर एक शब्द चल रहा है, भीमटा। दिलीप मंडल ने कहा कि संस्कृत शब्द भीमटा का हिंदी और मराठी में मतलब जीजा जी होता है। दरअसल आजकल बाबा साहेब के अनुयायियों को गाली देने के लिए लोग भीमटा शब्द का इस्तेमाल करते हैं। जितेंद्र मीना जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है, उनको एक मिश्रा ने भीमटा कहा, उसको लेकर भी ये बात चल रही है। राजस्थान में एक बड़े अधिकारी ने कर्मकांड के खिलाफ बोल क्या दिया, पूरा ब्राह्मण समाज लॉबी उनके पीछे पड़ा हुआ है, उनको नौकरी से हटाने की मांग कर रहा है। सवाल है कि बहुजन कब तक डरते रहेंगे, कब तक कर्मकांड के खिलाफ नहीं बोलेंगे? ये वो तमाम खबरें जो मैं अब आपको आगे बताऊंगा। ये जनसैलाब देखिए, राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा की तस्वीरें छन छन कर सामने आ रही है। भले मीडिया ना दिखाए, लेकिन ये साफ हो गया है कि राहुल गांधी को अपार जन समर्थन मिल रहा है और सोशल मीडिया पर वीडियो चल रहा है। ये जितेंद्र मीना का एक पोस्ट देखिए, यही वो अधिकारी हैं, आरएएस अधिकारी ने व्हाट्सएप ग्रुप में नीचे लिखी बातों को शेयर कर दिया। बाद में कहते हुए गलती से हो गया, माफ़ी मांगता हूँ। मैसेज को ग्रुप से हटा भी दिया, लेकिन इससे ब्राह्मणवादियों और मनुवादियों की भावनाएं आहत हो गई है और कह रहे हैं कि अधिकारी को नौकरी से सस्पेंड किया जाए।
तो सोचिए कि किस तरह से अभियान चलाया जा रहा है। जितेंद्र मीना आगे लिखते हैं कि दरअसल ये धर्म नहीं है, धंधा है। ये बागेश्वर धाम के इस बाबा को देखिए जो अपने आप को पुजारी कहता है, किस तरह से वो लोगों का भविष्य बताता है। इससे पहले भी समोसे वाले बाबा भविष्य बताते रहे हैं। अभी इनका नया नया मार्केट है, इनका प्राइस टैग देखिए, एक लाख से लेकर ग्यारह हज़ार तक इनका प्राइस टैग है। तो बाबा का धंधा चोखा चल रहा है और इसमें सबसे ज़्यादा S C, S T, O B C के लोग अपना चढ़ावा चढ़ा रहे हैं। आप लोग की प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। और ये है वो अधिकारी हैं, दैनिक भास्कर की खबर देखिए। आरएएस ने हनुमान को बंदर, देवताओं को दुष्कर्मी बताया, फिर कहा मैसेज डिलीट कर रहा था, गलती से फॉरवर्ड हुआ। लिखा ब्राह्मणों ने बातों बातें मानने को मजबूर किया। बताइए सच बोलने पर किस तरह से इस अधिकारी को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, इस अधिकारी के पक्ष में पूरा देश है, पूरा समाज खड़ा हो रहा है। अब डरने की जरूरत नहीं है अगर अपनी गलती नहीं है तो। आप बताइए ना कि कैसी कैसी कथाएं हैं आपके धर्म ग्रंथ में, मनुस्मृति में। मनुस्मृति वाले पढ़ने वाले लोग मानने के लिए तैयार नहीं हैं। क्या हनुमान जी नहीं उड़ते हैं? यही तो कहा जा रहा है। भगवान की जाति भी किसी ने तय की थी, YOGI आदित्यनाथ ने तय की थी। अभी वाइस चांसलर ने कहा कि शंकर शूद्र हैं। और ये वीडियो सोशल मीडिया पर और वायरल हो रहा है। सोचिए, नोएडा का वीडियो है, गार्ड ने गलती से देरी कर दी गेट खोलने में, मैडम ने आकर तीन चार थप्पड़ जड़ दिए। आजकल ऐसे वीडियो बहुत वायरल हो रहे हैं। मिश्रा मुझे भीमटे कह रहा है और इन्हें लग रहा है कि ये गाली है। हमें गर्व है बाबा साहब पर, तुम्हारे पुरखों ने मनुस्मृति पढ़ा है। सोचिए, भीमटे को लेकर आज सोशल मीडिया पर बहुत बवाल है। तुम्हारे पुरखों ने मनुस्मृति बनाई, इसलिए बेहतर होता तुम मिश्रा तुम मनुस्मृति की बात करते। यदि हिम्मत है तो एक बार बोलो मिश्रा मनुस्मृति जिंदाबाद। ब्राह्मणवाद की छाती पर जयपाल फूले अंबेडकर। ये अवधेश कुमार मिश्रा है कोई, वो लिख रहा है संविधान से ही चले है, चल रहा है और चलेगा। इसी संविधान में समानता की बात है और इसी संविधान में स्पष्ट लिखा है कि आरक्षण हमेशा के लिए नहीं है, देश को संविधान ही चलाएगा, भीमटे नहीं। तो सोचिए भीमटे शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है। सोचिए जो लोग संविधान की दुहाई दे रहे हैं, भारत के संविधान में कहीं भी आरक्षण खत्म करने की बात नहीं है। राजनीतिक आरक्षण का 10 साल पर रिवीजन होता है। और who are the organiser of the Asia Cup cricket matches and why we have been beaten so badly betting I ask innocently. Subramanian Swamy लगातार खुलासा कर रहे हैं। आपको बता दें कि AMMITSHAH के जो बेटे हैं वो बीसीसीआई के हेड हैं और ये सवाल उनसे पूछा जा रहा है। सुब्रमण्यम स्वामी ने इससे पहले भी एक ट्वीट किया, इसमें साफ कहा है डेमोक्रेसी के चारों पिलर हैं, मीडिया, जुडिशियरी, कार्यपालिका, विधायिका, सब दबाव में है। मीडिया दबाव में है, जुडिशियरी दबाव में है। और ये शख्स है शुभम शुक्ला। इस शख्स के ट्वीट पर बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, ये शख्स सिर्फ अफवाह और झूठ फैलाता है। राजेश साहू ने इसको क्लियर किया, यह शख्स ट्वीट करके जहां भी कास्ट एट्रोसिटी होती है वहां आरोपी की जाति को S C, S T, O B C बताता है।
जहां भी होता है ये शख्स, जहां भी S C S T O B C minority पर अत्याचार होता है, मुसलमानों पर हमला होता है, उसके पीड़ितों का नाम न बताकर आरोपियों का नाम S C S T O B C अपने मन से बताता है। राजेश साहू ने इसको पकड़ा है। ओह, तो आपको दिक्कत दलित बच्चे की पिटाई से नहीं, ब्राह्मणों को पड़ रही गाली से है। अभी आपकी टाइमलाइन देखकर आया, बेहद कुंठित हो यार, ब्राह्मण बलात्कारी को दलित बताकर पेश कर रहे हैं। वैसे भी जातीय दम से भरे मनुवादियों से बात नहीं करता। राजेश साहू ने इसको ट्वीट किया है, जवाब दिया है। और सोचिए, वाह शुभम जी, आप पुष्यमित्र शुंग और चाणक्य बाजीराव बनने का समय आ चुका है, बहुत हो गया अपमान सहते सहते, तो मुझसे डरने की जरूरत नहीं है भाई। तो ये लगातार लंबा बहस चल रहा है और शुभम शुक्ला की लगातार कोशिश है कि इस देश में जो पीड़ित है उसको आरोपी बनाया जाए और जो आरोपी है उसको पीड़ित बनाया जाए। और हाँ, मुझे दिक्कत है ब्राह्मणों को पड़ रही गाली से। क्यों ब्राह्मणों को फर्जी गाली दी जाएगी? मैं उन पत्रकारों में नहीं जो चुपचाप सुन लूँगा। अगर ब्राह्मण या किसी भी जाति विशेष को गाली दी जाएगी मैं उसका खुलकर मुखालफत करूंगा। आप जैसे जातिवादियों से डरने वाला नहीं हूँ। तो ये शुभम शुक्ला है जिस पर साफ साफ आरोप है कि ये इसने खुद कहा है, तिलक लगाए, तुलसी की माला पहने, सिखा रखे, रोजाना पूजा करे, सब सनातन का मूल है, हर हर महादेव। आगे कहते हैं ये मैं घोर मैं घोर मनुस्मृतिवादी हूँ, ब्राह्मणवादी हूँ, ब्राह्मणवाद जिंदाबाद। ये इस शख्स का खुद मानना है। इसके ट्वीट से सावधान रहिए और ये अफवाह फैला रहे हैं। और यही शख्स जो है वो आर ए, ये जो अधिकारी है, ब्राह्मण बोले हनुमान जी उड़ते थे, हमें ये मानना पड़ा मीना। आर एस केसरलाल मीना ने डाला अनर्गल व्हाट्सएप मैसेज, इस तरह के लाइन अखबार लिख रहा है। तो जितेंद्र मीना ने इसको डिफेंड किया, ये देवताओं और केसरलाल जी का आपसी मामला है, वो आपस में निपटारा कर लेंगे। राजस्थान सरकार को भगवान और भक्त के मामले में दखल नहीं देना चाहिए, आपसी के मामले में दखलंदाजी अच्छी बात नहीं है। तो पूरे देश में मीना समाज के इस अधिकारी के लिए समर्थन मिल रहा है। राजस्थान कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष महेश शर्मा ने कहा, जिम्मेदार पद पर बैठा व्यक्ति सत्य नहीं बोल सकता। सोचिए तो सोचिए, एक मीना समुदाय के, आदिवासी समुदाय के लोग ने, अधिकारी ने कर्मकांड के खिलाफ बोला है तो कैसे उनको टारगेट किया जा रहा है। गरीब कल्याण अन्न योजना को बंद कर दिया। गरीबों के लिए भाजपा सरकार के पास पैसे नहीं है, लेकिन दोस्तों के लिए 10 लाख करोड़ है। आकाश आनंद ने प्रधानमंत्री पर हमला बोला है। वो कह रहे हैं कि गरीबों को अन्न नहीं मिलेगा, लेकिन बिजनेसमैन दोस्तों को रेवड़ियां बांटी जा रही है। सारे भीमटे नहा धोकर ब्रांडेड कपड़े पहनकर महंगा चश्मा सेंट लगाकर तैयार बैठे हैं, क्योंकि मनु की औलादे जीजाजी ढूंढ रहे हैं। ये सुमित चौहान ने एक ट्वीट किया है जिसको लेकर विवाद खड़ा हो गया है। भीमटे सोशल मीडिया पर ट्रेंड कराया जा रहा है। लाइन लगाकर आना और धक्का मुक्की बिल्कुल मत करना, जीजा जी की कमी नहीं है, सबको मिलेंगे भीमटा यानी जीजा। तो जो लोग भीमटा कह रहे हैं उनको जीजा जी का रिप्लाई मिल रहा है। और ये देखिए, संवाद और विवाद में जो अंतर है वही CONGRESS और भाजपा में है। तो BJP से बहुत अलग CONGRESS नहीं है। और ये पवन खेड़ा है, ये कह रहे हैं कि हम सनातनी हैं, हम असली हिंदू धर्म के वाहक हैं, BJP तो नकली है। और ये तस्वीर सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है। देखिए किस तरह से बंदरों ने हथियार लिए लोगों को घर में घुसा दिया। ये सोशल आर एस मीना अधिकारी ने वही लिखा है जो पाखंडियों ने अपने पोथी पन्नों में S C S T O B C को मूर्ख बनाने के लिए लिखा है। ट्राइबल आर्मी ने भी उनका समर्थन किया है। एक बड़ी खबर सत्यपाल मलिक की तरफ से आ रही है। उन्होंने कहा कि मुझे BJP ने कहा, MODI जी ने कहा था। सत्यपाल मलिक के उपराष्ट्रपति दावे पर CONGRESS बोली, MODI जी आप तो बड़े कलाकार निकले। सत्यपाल मलिक ने कहा कि मुझे कहा गया था कि आप मुंह चुप रखिए, हम आपको उपराष्ट्रपति बना देंगे। आपको बता दें सत्यपाल मलिक जाट समाज से हैं, किसान आंदोलन का समर्थन करते रहे हैं। फिलहाल जाट समाज से ही धनखड़ साहब को BJP ने उपराष्ट्रपति बनाया है। तो सबसे ज्यादा सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल है। और सोचिए स्मृति ईरानी की कुर्सी खाली वाली खबरें बहुत ज़्यादा वायरल है। और AMMITSHAH का ये वीडियो वायरल है जिसमें वो कैमरामैन जब वीडियो बना रहा था काली कुर्सियों का तो उनको डांट दिया गया। ये वो तमाम खबरें हैं जो कोई टीवी अखबार आपको नहीं दिखाएगा। मैं इसलिए बार बार कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।